So hello friends, welcome back to your channel. तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो हम आपको इसलिए लेके आए हैं कि आपका कंफ्यूजन दूर करना है कि बहुत से बच्चे ये प्रश्न पूछ रहे हैं कि सर जो एग्जामिनेशंस हो रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट, चाहे वो AIIMS का हो, चाहे वो KGMU का हो, चाहे PGI का हो, चाहे NEET का हो, चाहे PGIMER का हो, जब भी फॉर्म निकले हैं, तो इसके एडमिशन एक्चुअली उन्हें मिलेंगे कहाँ पे और क्या उनके एफिलिएटेड कॉलेजेस में मिलेंगे, क्या उसी कॉलेज में मिलेंगे, क्या उसके फीस स्ट्रक्चर रहेंगे। तो ये कंफ्यूजन बहुत से बच्चों का है। तो इस वीडियो में हम यही डिस्कस करने जा रहे हैं। तो हम आज स्टार्ट करते हैं AIIMS से। तो पहले याद रखिए AIIMS में सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स ही ADMISSION ले पाएंगे, ये बहुत क्लियर है BSc Nursing कोर्स में। और जो AIIMS में बच्चे सेलेक्ट होंगे उनको जो 14 AIIMS हैं, दिल्ली, बठिंडा, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, देवगढ़, गोरखपुर, जोधपुर, कल्याणी, नागपुर, मंगलागिरी, पटना, रायपुर, ऋषिकेश, यही 14 AIIMS में सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन मिलेगा। इसके अलावा किसी भी AIIMS में या इंडिया के किसी भी इंस्टीट्यूट में उसमें ADMISSION नहीं मिलेगा। तो AIIMS का आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। फिर हम बात कर लेते हैं PGIMER का, मतलब चंडीगढ़ का institute, post graduate institute of medical education and research का, ठीक है। इसमें भी ऑल ओवर इंडिया अप्लाई कर सकते हैं, सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, ये आपको क्लियर था। और इसकी BSc Nursing में टोटल सीट्स तो 93 सीट्स हैं। इसमें भी जो ADMISSION होगा वो सिर्फ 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 PGIMER मतलब post graduate institute of medical education and research, ये चंडीगढ़ में PGI है, उसी ही इंस्टीट्यूट में होगा। उससे कोई भी एफिलिएटेड कॉलेज या इंस्टीट्यूट या प्राइवेट कॉलेज नहीं है, उसी कॉलेज में ही आपका ADMISSION होगा, इसके अलावा कहीं नहीं होगा। आइए बात कर लेते हैं थर्ड की, जिसकी बात करते हैं KGMU की। KGMU है किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी, ठीक है, ये यूनिवर्सिटी है। इसका जो सीट्स हैं 110 सीट्स हैं, बहुत क्लियर कर लीजिए। इसमें जो ADMISSION होगा वो सिर्फ और सिर्फ KGMU कैंपस, मतलब KGMU यूनिवर्सिटी के अंदर ही अंदर जो BSc Nursing डिपार्टमेंट है वहीं पे आपका BSc Nursing होगा। पहले KGMU में आपको बता दूं 6 कॉलेजेस एफिलिएटेड थे, वो प्राइवेट कॉलेजेस थे, और 2 साल पहले जब KGMU ADMISSION कराता था उन 6 प्राइवेट कॉलेज में भी ADMISSION साथ ही में KGMU दिलाता था। लेकिन पिछले साल से KGMU का जो एंट्रेंस हो रहा है और अब की साल भी उसमें जो 110 सीट्स का जो ADMISSION होगा वो सिर्फ और सिर्फ KGMU के अंदर, मतलब KGMU king George medical university के अंदर नर्सिंग डिपार्टमेंट में होगा, कोई बाहर के प्राइवेट एफिलिएटेड कॉलेजेस में नहीं होना है, बिल्कुल क्लियर कर लीजिए। आइए बात कर लेते हैं SGPGI की। बहुत रिपीटेड इंस्टीट्यूट है, इसमें टोटल सीट्स 40 हैं, ठीक है। ये इंस्टीट्यूट वैसे तो प्राइवेट है लेकिन बहुत ही रिपीटेड और गवर्नमेंट के लेवल का है, गवर्नमेंट की तरफ फीस है और बहुत ही एक वेल रिप्यूटेड और अच्छा इंस्टीट्यूट माना जाता है, बहुत अच्छा एक्सपोजर होता है। और इसमें जो सीट्स 40 हैं, तो जब अगर आप इसको क्वालिफाई कर लेते हैं तो इसमें भी जो 40 सीट्स हैं सभी SGPGI के अंदर नर्सिंग का कैंपस है, उसी में BSc Nursing होगा। कोई भी एफिलिएटेड प्राइवेट कॉलेजेस या किसी और कॉलेज में यहाँ पर ADMISSION नहीं होगा।
आइए अब सबसे इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन नीट की बात कर लेते हैं, क्योंकि ऑल ओवर इंडिया इसको अप्लाई करते हैं, मेडिकल के लिए भी, B M S, B H M S के लिए भी, BSc Nursing, B P T के लिए भी होने लगा है। तो नीट के थ्रू ये सिर्फ टेस्टिंग एजेंसी है, ये सिर्फ एग्जामिनेशन कराती है और इसके थ्रू आपको बहुत से कॉलेजेस गवर्नमेंट और प्राइवेट है दोनों ही मिल सकते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, देखिए इसमें जो एडमिशन होगा वो क्या कहते हैं, जिस कॉलेजेस को ये कवर कर रहा है उसका स्कोर नीट का यूज होगा। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, जैसे दिल्ली के जो कॉलेजेस हैं, जितने दिल्ली यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, ठीक है, और जितने आपके इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, जैसे सेंट स्टीफन कॉलेज है, ठीक है, लक्ष्मीबाई कॉलेज है, बत्रा कॉलेज है, ठीक है, इसी तरीके से कस्तूरबा कॉलेज है, सफदरगंज कॉलेज है, जितने भी ये नर्सिंग कॉलेजेस हैं इन सब में एडमिशन सिर्फ और सिर्फ नीट के थ्रू होगा और उसी कॉलेज में एडमिशन होगा। तो उसमें जो आपकी मेरिट बनेगी उसके अनुसार ही इन कॉलेजेस में आपको मिलेगा। साथ साथ इसी तरीके से यूपी के अंदर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन इसी होगा। भोपाल में एक कॉलेज है और पटना का आईजीआईएमएस है, ठीक है, यहाँ पे भी एडमिशन नीट के थ्रू होगा। तो ये ऐसे ही जो मैंने इंस्टीट्यूट बताया, जो दिल्ली के कॉलेजेस हैं, बीएचयू है और आपका भोपाल का कॉलेज है, आपका पटना का आईजीआईएमएस है, ये ऑल ओवर इंडिया सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं और ये नीट के थ्रू होगा और इन्हीं कैंपस में एडमिशन मिलेगा। बिल्कुल क्लियर कर लीजिए, इन्हीं कैंपस में एडमिशन मिलेगा। अब एक चीज मैं और बता दूं, जैसे महाराष्ट्र है तो, तो महाराष्ट्र स्टेट में क्या है कि महाराष्ट्र स्टेट में नीट ही कर दिया गया है, कोई और एग्जामिनेशन नहीं होता है, ठीक है। तो उसमें जो महाराष्ट्र के केस में होगा तो जितने भी गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज हैं, जितने भी प्राइवेट नर्सिंग कॉलेज हैं, दोनों में एडमिशन नीट के स्कोर के बेसिस पे होगा। लेकिन ये सिर्फ महाराष्ट्र की मैं कंडीशन बता रहा हूँ और ये कर्नाटका में भी कई जगह हो चुका है, ठीक है। तो ये अभी उत्तर प्रदेश में लागू नहीं हुआ। उत्तर प्रदेश के सभी कॉलेजेस एबीएमयू के थ्रू हो रहे हैं, KGMU अलग है, SGPGI अलग है, सैफई भी बिल्कुल अलग है और बीएचयू जो है वो नीट के थ्रू होगा। तो ये कंफ्यूजन आप क्लियर कर लीजिएगा कि आप जब किसी का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कौन कौन से कॉलेजेस के अंदर कवर्ड हैं, क्या वो गवर्नमेंट हैं, क्या वो प्राइवेट हैं, और जब आपको एडमिशन मिलेगा तो क्या उसी कॉलेज मिलेगा या एफिलिएट कॉलेज में मिलेगा। तो हमारे ख्याल से आपको ये क्लियर हो गया होगा, कोई कंफ्यूजन होगा अपडेटेड रहिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। Thank you very much and best of luck.